हेलो फ्रेंड्स तोड़े वे अटॉड़े डॉक अबाउट इस चैप्टर सेल साइकल एंड सेल डिविजिन इसकी मैंने ट्रिक बनाई है अशádाए होप कि आपको पसंद आए और आपकी थोड़ी हेल बोज़ाए कुछ कुछ वेशन सोलव करने में असानी से मैंने तोड़ी कोशिश किया है कि आपकी थोड़ी हेलप कर सकूँ इस ट्रिक के तूब तो यह ट्रिक क्या है सीधे महम इस पर आते हैं तो आप जानते हैं जो meiosis है वो दो steps में होता है meiosis 1 and meiosis 2 तो basically meiosis 2 जो होता है वो resemble करता है mitosis से तो हमारा जो main step आता है meiosis 1 जिसमें crossing over tetra formation वगेरा होता है तो मैं आपको बताता हूँ कि इसको याद करने की trick है जैसे हमारे stages होता है pro phase, metaphase, anaphase, stilophase यह सेम ही होता है meiosis 1, meiosis 2 में बस pro phase 1 होता है one के सब में और two में सब में two होता है तो meiosis, pro phase, metaphase, anaphase, stilophase को कैसे याद करेंगे हम MP, MA teacher कोई MP है MP मतलब member of parliament को याद रख सकते हैं ma master of arts वो teacher है तो MP, MA teacher है तो हमें ऐसे याद करें M से meiosis, P से pro phase, M से metaphase, A से anaphase, and T से tillophase तो इस तरह से हम दोनों की याद कर लेंगे एक ट्रिक से अगली हमारी आती है pro phase one की जो sub stages है उसको हम कैसे याद करें तो pro phase one की जो sub stages है हो हमारी है उसको लिए मैंने ट्रिक बनाई है lazy path दिया कोई lazy man है lazy path दिया दिया मतलब lazy farted तो lazy path दिया से L से Leptotene, ZY से Zyacotene, PA से Picyotene, D से Diplotene, DIA से Dikenesis तो इस तरह से हम याद कर सकते हैं इसके sequence को pro phase, metaphase, anaphase, telophase, meiosis के sequence को इसके बाद pro phase one के जो सीक सब सेजिस है उसके sequence को याद करने की यह ट्रिक है अगली next video में मैं एक sentence form किया है यह उसके बारे में मैं आपको बतांगो कि कैसे आप कुछ खास properties भी याद रख सकते हैं इन सब स्टेजिस की इसके लिए मैंने सिर्फ एक sentence form किया है और थोड़ी main properties आ लिया है प्लीज नेक्स वीडियो देखेगा होप आपको यह भी पसन आयो थैंस वर वाचिए